तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फैंसी पॉइंट गेम में। और दोस्तों की जाए तो ECS T10 cover के साथ आप दोस्तों KB vs यहाँ पर REA के बीच में मैच हुई है, तो इस वीडियो को आप ध्यान देखना। बात करें कौन से प्लेयर को आपको टीम में कौन से प्लेयर को ड्रॉप करना है और कौन रहेगा दोस्तों आज की इस मैच का बेस्ट कैप्टन वीडियो को बिल्कुल मिस मत करना। अब देखो भाई डिटेल्स की बात करें भाई तो यहाँ दोस्तों जीबी ऑल मैच होगा और इस पिच की बात करें कंडीशंस की, देखो कंडीशंस की बात करें पिच का भी भाई पूरा बैटिंग साइड है, बैटिंग को अच्छा सपोर्ट मिलेगा तो उसके हिसाब से आपको टीम क्रिएट करना, लाइक बैटिंग विकेट मान सकते हो, जिसमें परसेंटेज में अगर पिच को समझा जाए तो देखो 60% यहां पर बैटर्स को सपोर्ट मिलेगा और 40% सपोर्ट यहां दोस्तों कही जाए तो बॉलर्स को मिलेगा। इसके बेसिस पे आप टीम बनाना बहुत ही सटीक और बहुत ही अच्छी टीम बना पाओगे, ये चीज क्लियर रखिएगा। अब देखो भाई यहां दोस्तों बात करें जो है लास्ट के कुछ गेम्स के हिसाब से अगर बात करें एवरेजिंग स्कोर की तो देखो 120 प्लस यहां पर हमेशा बन जाते हैं, ऑलमोस्ट 130, 140 और ज्यादा बनेंगे तो दो भी बन चुका है विकेट पे, 190 भी बन चुका है, तो वो अलग टाइप के गेम्स होते हैं भाई। तो यहां पर नॉर्मल गेम्स में आप एक्सपेक्ट करना कि 140 150 के समथिंग स्कोर बनेगा। बाकी अगर बात करें टॉस का तो देखो टॉस का कोई बड़ा यहां दोस्तों महत्व है नहीं भाई, कोई भी टीम जीत जाती है, कभी बैटिंग टीम मतलब बैटिंग करने वाली टीम जीत जाती है, कभी बॉलिंग करने वाली टीम जीत जाती है, तो ये चीजें दोस्तों रहती है, उतना टॉस को बड़ा महत्व है नहीं भाई, क्योंकि प्रोफेशनल क्रिकेट है नहीं दोस्तों, आपको पता है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों जिन्होंने अभी तक टेलीग्राम से ज्वाइन नहीं किया, देखिए इधर आपको फैंसी पॉइंट के नाम से टेली, टेलीग्राम चैनल दिखेगा, ऑलमोस्ट कही जाए तो आपको पैंतीस हजार सब्सक्राइबर दिखेंगे, उस पर जुड़िएगा क्योंकि फाइनल जो टीम है आपको यही मिलने वाला है, तो इस इस बात का ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब देखो दोस्तों यहां पर आरवी की बात करें भाई, प्लेइंग इलेवन की दोस्तों बात करें कुछ इस प्रकार से इनका दोस्तों प्लेइंग इलेवन देखने मिल जाएगा, चेकआउट करना, पूरा बैटिंग ऑर्डर के साथ मैंने मेंशन किया है। देखो टी टेन में हमेशा कंफर्मली एक चीज नहीं बोल सकते वो दोस्तों बैटिंग ऑर्डर हमेशा चेंज होगा, किसी के ओवर्स कटेंगे, किसी की बैटिंग डिक्रीज की जाएगी, किसी की बैटिंग भाई अपर ऑर्डर में किया जाएगा, लोअर ऑर्डर में किया जाएगा, ये चीजें होती रहती है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब हम डिटेल्स की बात करें, तलरेजा की बात करें तो लास्ट मैच तेईस रन का स्कोर किया, उससे पहले जीरो जीरो पंद्रह फिर जीरो फिर पांच ग्यारह इनका फॉर्म है, ठीक है। आप कही जाए तो ऑन एवरेज मेरे को पिछला मैच देख के थोड़े से एवरेज टाइप लगे, तो ग्रैंड लीग की टीम में चाहो तो मैं भी इसको चांस दे सकते हो, वो भी ज्यादा नहीं बोलूंगा, सिर्फ एक आध टीम इसको लेके चल सकते हो, ठीक है। शहजाद दिलबार की बात करें भाई तो पिछला मैच जीरो पे गए, उससे पहले बाईस चौबीस एक उन्नीस इकतालीस दो इनका रिसेंट फॉर्म रहा है। आ, दोस्तों चाहो तो टीम में आप जरूर रखिए, अच्छे फॉर्म के साथ ही दिखते और ओपन कर सकते हैं, तो वन डाउन आएंगे, श्योर इसको टीम में रख सकते हो, ठीक है। अब देखो इसके अलावा अगर ऑप्शन की बात करें तो अरविंद कुमार देखेंगे, पिछला मैच दो रन प्लस जीरो विकेट, फिर जीरो विकेट, फिर सत्ताईस रन, फिर आठ रन, फिर एक रन, ठीक है। फॉर्म उतना अच्छा नहीं, लेकिन भाई देखो इस टीम में उतना कुछ खास भाई ऑप्शंस है भी नहीं कि आप इतना मतलब जो है इसको हटा के उसको ले लो, क्योंकि भाई ऑप्शंस अपने पास अवेलेबल ही नहीं है, बस गिने चुने ऑप्शंस है जिन्हें लेना पड़ेगा। तो अरविंद कुमार टीम में रहेगा। पिछला मैच आया था तीन नंबर पे, प्लस स्नेक ओवर की बॉलिंग की थी, मैं भी दो ओवर भी कर देता अगर मैच पूरा कंप्लीट होता तो, ठीक है। तो भाई रखिएगा। सचिन चौहान पिछला मैच छप्पन, उससे पहले जीरो नौ इक्कीस प्लस जीरो विकेट, चौंतीस इक्कीस प्लस जीरो विकेट। देखो भाई प्लेयर अच्छा है, बट दिक्कत वाली बात है बॉलिंग से थोड़ा सा दोस्तों कतर आता है, मतलब हमेशा हर मैच में दोस्तों बॉलिंग नहीं करता, अगर हर मैच में बॉलिंग करता तो हमारे लिए बहुत ही ज्यादा भाई स्पेशल होता, ठीक है। तो अभी के लिए क्या करना, सिंपली भाई अरविंद कुमार और सचिन चौहान दोनों को टीम में रखिएगा, दोनों इंपॉर्टेंट रहेंगे। इसके अलावा दोस्तों अनूप गुप्ता भाई मेरे को कुछ खास नहीं लगे, दो मैच छोड़ दो इसके तो भाई सारे गेम में बंदा फ्लॉप गया। देखो प्लेयर ऐसा चूज करो जो कंसिस्टेंट हो, लगातार अपना जो है आप कुछ ना कुछ करते रहे, पॉइंट देते रहे। ऐसा नहीं भाई कि पांच मैच खेला जिसमें चार मैच फ्लॉप है और एक मैच में 200 पॉइंट दिया, तो भाई वो प्लेयर्स उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होते, क्योंकि भले उसने एक मैच में 200 पॉइंट दिया है बट दोस्तों काफी सारे गेम से फ्लॉप भी गया। तो वह फयाज खान की बात करें भाई कुछ खास नहीं, सीधा ड्रॉप कीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों याला मरून कुछ खास नहीं, दीपू दीवन की बात करें तो भाई एक मैच में इनके विकेट हाथ लगे हैं, ग्रैंड लीग की टीम में चाहो तो टारगेट कर सकते हो, स्मॉल लीग में सजेस्ट मैं नहीं करूंगा, ठीक है। अब देखो भाई शशि की बात करें कंसिस्टेंट है, ऐसे प्लेयर को चांस दीजिए क्योंकि अभी तक पांच मैच खेला जिसमें चार मैच में इसके विकेट है, सिवाय पिछला मैच में विकेट नहीं मिला तो इसको आप टीम में ले सकते हो। अजय जायसवाल की बात करें भाई एक विकेट जीरो विकेट एक wicket zero wicket zero wicket, पांच मैच में से कही जाए सॉरी छह मैच में से कही जाए तो चार मैच में इसके विकेट्स नहीं, सिर्फ एक मैच में विकेट मतलब दो मैच में विकेट है। देखो मेरे को भाई उतना स्पेशली लगता नहीं भाई, तो अगर आप रखना चाहो टीम में आप श्योर रख सकते हो भाई, लेकिन मैं ड्रॉप कर सकता हूँ। अभी देखता हूँ क्या रहेगा उसके हिसाब से इसको बैक करेंगे। जॉर्ज की बात करें भाई तो पिछला मैच खेल रहा था पर दोस्तों इसको चांस मिला नहीं बैटिंग नहीं बॉलिंग करने का, इसने एक मैच में दो विकेट ले चुका है और एक मैच में विकेट ले गया, ठीक है। तो ये डिटेल्स रहेगा आरई का। अब देखो भाई यहाँ पर केबी की बात करें दोस्तों प्लेइंग इलेवन की, तो आज की इस मैच में कुछ इस प्रकार से इनका दोस्तों प्लेइंग इलेवन देखने मिल जाएगा। अब देखो सबसे बड़ा मुद्दा है कि भाई कौन सी टीम स्ट्रांग है इस मैच में, तो अगर आप दो टीम्स के बीच में कंपैरिजन करोगे तो भाई केबी की जो टीम है भाई मेरे को बहुत ज्यादा स्ट्रांग नजर आएगी दोस्तों as compare to R E. चीज क्लियर रखिएगा। आगे बढ़ते अब देखो एस चौधरी की बात करें, पिछला जो मैच इनका जस्ट अभी स्टार्ट हुआ है बारह बज के तीस मिनट पे भाई, वो मैच में कहीं बंदा जो है आप नहीं प्ले कर रहा है। अब देखेंगे इस मैच में खेलेगा नहीं खेलेंगे। फॉर्म की बात करें भाई तो इनका देख सकते हो उनतीस प्लस जीरो विकेट, सत्रह रन, फिर पांच प्लस जीरो, फिर एक प्लस एक विकेट, छह प्लस जीरो। फॉर्म उतना खास नहीं, लेकिन दो बार बॉलिंग भी करता है और टॉप ऑर्डर बैटिंग भी करता है, टीम रखना पड़ेगा। हंसला की बात करें, पिछला मैच बाईस रन का स्कोर किया, उससे पहले दो विकेट चटकाए, छियासठ, फिर एक विकेट, फिर सत्रह। भाई अच्छा प्लेयर टीम में ले सकते हो, कुछ ना कुछ बना भी सकते हो भाई, टॉप ऑर्डर में आएगा, ध्यान रखना। अब देखो भाई यहाँ पर याफत की बात करें, लास्ट मैच बत्तीस रन का स्कोर किया, बत्तीस सैंतीस पंद्रह चार इनके दोस्तों फॉर्म अच्छे खासे ऑप्शन लगते हैं, एज अ डिफेंशियल पिक चाहो तो टीम में चांस दे सकते हो, अच्छा कर सकता है। यशमशी की बात करें भाई, ये गंदा बैटिंग बॉलिंग दोनों से सक्षम है और अच्छी खासी इसने बॉलिंग भी की और हर मैच दो बार करता है, तो आप लेके चलो भाई, जो अच्छे प्लेयर्स रहेंगे उनको हम जरूर सजेस्ट करेंगे, जो खराब रहेगा दोस्तों उसको बैक करने को हम नहीं बोलेंगे, ठीक है। महमूद की बात करें कुछ खास नहीं। अब बाकी दोस्तों शैकत की बात करें, पिछला मैच एक रन का स्कोर किया, बट बॉलिंग हर मैच में करता है, सिवाय पिछला मैच छोड़ दो तो डिफेंशियल ढूंढते हो तो भाई ये अच्छा खासा हो सकता है क्योंकि दो ओवर की बॉलिंग देगा आपको, ठीक है। अब देखो मोला की बात करें कुछ खास नहीं। अलीफ की बात करें भाई अगर खेलेगा तो टीम में ले सकते हो क्योंकि दो मैच में इसके भाई दो दो विकेट है, चांस दे सकते हो। बाकी रहमान की बात करें कुछ खास नहीं, मियां की बात करें कुछ खास नहीं, और शकीब की बात करें कुछ खास नहीं, कुछ इस प्रकार से यहाँ पर की जाए तो टोटल प्ले के डिटेल्स हमने आपको दे दिया दो टीम्स के। आइए बात करें टीम की बात करें भाई आज दोस्तों यहाँ पर दोस्तों जो है टीम सेक्शन में, जिसमें अगर बात करें भाई टीम्स की तो भाई देखो यहाँ पर सिंपली दिलवार को हमने विकेट कीपर सेक्शन से रखा है, दो ऑप्शंस और है लेकिन ज्यादा इंपॉर्टेंट दिलवार है तो दिलवार को दोस्तों हमने बैक किया। आप चाहो तो भाई मतलब जो है अदर ऑप्शन के साथ में सेफ़ हो सकते हो। दिलबार सेफ़ है भाई, देखो जहाँ ज़्यादा ऑप्शन ना हो, ज़्यादा अच्छे ऑप्शन ना हो, वहाँ रिस्क लेना दोस्तों बेवकूफ़ी होगा, तो उसके हिसाब से दिलवार को मैंने लिया है। मानता हूँ दिलवार की बैटिंग थोड़ी नीचे, लेकिन जब भी चांस मिलेगा अच्छा करके देगा, ये चीज़ ध्यान रखना। बाकी शैकत की बात करें भाई तो हमारे लिए स्पेशल प्लेयर रहेगा दोस्तों, डिफेंशियल नंबर वन रहेगा, फिर अरविंद कुमार सेफ़ रहेंगे, चौहान सेफ़ रहेंगे। भाई देखो ये तीन प्लेयर्स जो टॉप मैंने पिक किए हैं वो सेफ़ है, और भाई शैकत हमारे ट्रंप कार्ड because दो ओवर की बॉलिंग करेगा। बैटिंग से उतना एक्सपेक्ट नहीं कर सकते because of batting बहुत नीचे, लेकिन बॉलिंग इनकी फ़र्स्ट प्रायोरिटी रहेगी, तो उसके हिसाब से मैंने इनको टीम में रखा है और मैं इनको डिफेंशियल प्लेयर के नजर के तौर पर देख रहा हूं, तो उस चीज आप ध्यान रखिएगा। अब आगे बढ़ते हैं, अब देखो एस चौधरी है, हंसला है, फिर दोस्तों यहाँ पर एस चौधरी, दो एस चौधरी है, कंफ्यूज मत हो, एक शकलाइन चौधरी है और एक नाम मैं थोड़ा बोल रहा हूँ, बट शकलाइन जो है ओपन करेगा और दूसरा चौधरी जो है दोस्तों आएगा चार पांच नंबर पे, तो ध्यान रखिएगा। और हंसला आएंगे तीन नंबर पे, ये चीज क्लियर रखना। अलीफ की बात करें भाई इंपॉर्टेंट है, मशिया इंपॉर्टेंट है, शशि इंपॉर्टेंट है, जायसवाल को थोड़ा सा मैंने जस्ट सेफ पिक ले जाने के तौर पर रखा है। बट देखो डिफरेंशियल में कही जाए तो भाई काफी सारे ऑप्शंस मैंने आपको बताया, उन सबको आप जरूर से जरूर अपनी टीम में बैक कीजिएगा, ट्राई कीजिएगा। अभी ग्रैंड लीग के टॉप प्लेयर्स हम देख लेते हैं। ग्रैंड लीग के बेस्ट प्लेयर्स की बात करें जिनको आज की इस मैच में कैप्टन कैप्टन लेके जा सकते हो भाई, तो पहला तो हंजला है, चौधरी है, और फिर दोस्तों यहाँ पर ये अरविंद है, और बॉलिंग से बात करें तो भाई यहाँ पर मशी को मैं बोलूंगा, ठीक है। तो यहाँ दोस्तों टोटल ये पांच सबसे बेहतरीन ऑप्शन रहेंगे जिनको आज की इस मैच में चाहो तो ग्रैंड लीग की टीम में कैप्टन और वाइस कैप्टन दे सकते हो, बहुत ही इंप्रेसिव, बहुत ही अच्छे ऑप्शन साबित होंगे। देखो केबी की टीम स्ट्रॉन्ग है तो उसके हिसाब से मैंने टीम में भी रखा है। और बाकी दोस्तों स्मॉल लीग की बात करें तो देखो भाई स्मॉल लीग में इन तीनों के अलावा मेरे को दूर दूर तक कोई खास ऑप्शन नहीं दिखता, तो इन तीनों में से जो सही लगे ट्राई करना। बाकी चलिए मिलते हैं टेलीग्राम पे Final Team के साथ में दोस्तों।